हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं अमेजिंग वाइफ के चैप्टर सेवन। चैप्टर सिक्स में हमने देखा था कि Becky की दादी उसे घर की कुछ चीज़ें लाने के लिए कहती है और Becky Freen से स्टोर में मिलती है। अब आगे Becky बस स्टोर के सामने अपना सामान लेकर खड़ी रहती है। वह अपने मन में अपने आप से काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछ रही है, लेकिन उसे कोई आंसर नहीं मिला। थोड़ी देर बाद वह वहीं बैठकर अपनी कार के पास चली गई। उसने खुद से पूछा, क्या वह अपने पास्ट Freen से मिलना चाहती है या नहीं। उसने सोचा कि उससे मिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए उसने Freen का वेट करने का सोचा। Becky ने अपनी दादी को फ़ोन किया और बताया कि थोड़ी देर हो जाएगी। इसके बाद लगभग Freen नौ बजे के करीब एक लेडी के साथ शॉप से बाहर आई। वे थोड़ी देर तक बात करते रहे और थोड़ी देर बाद वह लेडी Freen को अकेला छोड़कर चली गई। तभी Becky अपनी कार से उतरी और Freen की तरफ चली जाती है, जो रोड के साइड में खड़ी थी। Becky हेलो कहती है। यह सुनकर Freen ने मुड़कर Becky की तरफ देखा और उसकी आंखें मिली और जवाब में हाय कहती है। Becky ने पाँच महीने बाद अपनी एक्स Freen को देखा था। Freen इतनी टायर्ड लग रही थी मानो वह कई दिनों से सोई नहीं हो। उसकी बॉडी इतनी कमज़ोर, जिसे देखकर Becky को दुख हुआ। Becky पूछती है, आप कैसी हैं? Freen कहती है, मैं ठीक हूँ। Freen ने बस इतना ही आंसर दिया और अपनी नज़रें नीचे झुका ली। Becky पूछती है, तो आप यहाँ किसका वेट कर रही हैं? Freen कहती है, मैं यहाँ टैक्सी का वेट कर रही हूँ। Freen की बात सुनकर Becky कहती है, आपका घर कहाँ है? क्या मैं आपको ड्रॉप कर सकती हूँ, अगर आपको ठीक लगता है तो? Becky की बात सुनकर Freen ने अपना सिर ऊपर किया और Becky की तरफ देखा और कहती है, नहीं यह ठीक है, मैं जा सकती हूँ। Becky Freen से कहती है, क्या मैं पूछ सकती हूँ कि आप खुश हैं? मुझे पता है यह थोड़ा पर्सनल है। यह सुनकर Freen कहती है, आप क्या पूछना चाहती हैं? Becky कहती है, आप यहाँ क्यों काम कर रही हैं? क्या आपने टीचर की जॉब छोड़ दी है? इतना सुनकर Freen कहती है, Becky ये मेरी पर्सनल लाइफ है, मैं जहाँ चाहूँ वहाँ काम कर सकती हूँ, लेकिन मैं अभी भी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हूँ। मैंने जॉब नहीं छोड़ी है, यहाँ मैं बस पार्ट टाइम जॉब करती हूँ। मुझे कुछ ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है। ये सुनकर Becky कहती है, अगर आपको पैसों की ज़रूरत है तो मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ, आपको यहाँ काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Becky की बात सुनकर Freen कहती है, क्या मैं आपसे कुछ कह सकती हूँ? Becky ने फ़ौरन अपना सिर हिलाया। Freen कहती है, आपको मेरे लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। Freen कहती है, आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, मुझे आपसे और कोई हेल्प नहीं चाहिए। Freen की बात सुनकर Becky कहती है, हम्म, मुझे पता है आप किस बारे में बात कर रही हैं। अगर ये पैसों का मामला है तो मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ, मेरी लाइफ में केवल पैसा ही है। Freen कहती है, फिर भी मुझे नहीं चाहिए। इतना कहकर Freen ने अपना सिर दूसरी तरफ घुमाया, लेकिन Becky अभी भी Freen को देख रही थी। वह जानती थी कि Freen बात खत्म करना चाहती थी, इसलिए उसने उसकी रिस्पेक्ट की और एक फीकी स्माइल के साथ कहा, ठीक है, आपको देखकर अच्छा लगा।
अपना ख्याल रखना। इतना कहकर Becky अपनी कार के पास चली गई, लेकिन वह इसका आंसर जानना चाहती थी। उसने सोचा कि इरिन से पूछा जाए, शायद उसे सब कुछ पता होगा। अगली सुबह Becky ने सबसे पहले इरिन से मिलने के बारे में सोचा। इस समय वे दोनों एक साथ हैं। इरिन कहती है, बैक, कितने टाइम बाद तुम्हें अपने दोस्त की याद आई? Becky कहती है, I am sorry Erin, मैं अपने काम में बिजी थी और इंग्लैंड आती जाती रहती हूँ। इरिन कहती है, मुझे पता है तुम काम में बिजी रहती हो, दादी ने मुझे बताया था। Becky कहती है, मैं बस काम में बिजी रहना चाहती हूँ, अपने पास्ट को भूलने के लिए। इरिन कहती है, ठीक है तो बताओ तुम मुझसे इतनी जल्दबाजी में क्यों मिलना चाहती थी? तुमने मुझे मेरे अलार्म से पहले ही जगा दिया। ये सुनकर Becky अपने दोस्त को देखकर मुस्कुराई और इरिन से पूछा, इरिन मुझे बताओ क्या उसका हस्बैंड अच्छा नहीं है? वह शाम की पाली डिपार्टमेंटल स्टोर में क्यों काम करती है? ये सुनकर इरिन कंफ्यूजन से पूछती है, आप किसके बारे में बात कर रही हैं? इरिन जानती थी कि Becky किसके बारे में बात कर रही है, लेकिन Becky कहती है, इरिन तुम जानती हो मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। इरिन कहती है, नहीं, उसका कोई हस्बैंड या वाइफ नहीं है, उसकी शादी टूट गई है। ये सुनकर Becky कहती है, क्या? बट कैसे? इरिन बताती है, क्योंकि उसका फियांसे फ्रॉड था, वह बैंकॉक में किसी कंपनी में काम करता था। उसकी पहले से ही वहाँ एक फैमिली थी, लेकिन सबसे छुपाकर रहता था और अपने माता-पिता के साथ यहाँ अकेला रहता था। ये सुनकर Becky कहती है, क्या? उसकी हिम्मत कैसे हुई? Becky गुस्से से अपने हाथ बंद करती है। Becky पूछती है, उन्हें इस बारे में कैसे पता चला? इरिन बताती है, उसकी माँ के भाई को किसी दूर के रिलेटिव से पता चला, इसलिए उसकी माँ ने शादी तोड़ दी और अपने साथ रहने के लिए कहा। Becky पूछती है, लेकिन वह पार्ट टाइम जॉब क्यों कर रही है? इरिन बताती है, पता नहीं। Becky पूछती है, क्या यूनिवर्सिटी में उसे अच्छे पैसे नहीं मिलते? यह सुनकर इरिन अपनी मासूम दोस्त को देखकर मुस्कुराई और फिर कहती है, Becky क्या तुम्हें याद है कि उसकी माँ को कैंसर है? उसके इलाज के लिए उसे पैसों की ज़रूरत है। इरिन बताती है, पिछले दो महीने से उसकी माँ नई दवाई ले रही हैं जो पहले से भी ज़्यादा महंगी है और अब वह अपनी माँ के साथ रहती है। इरिन इतना कहकर Becky से पूछती है, तो तुम उससे मिली थी? Becky कहती है, हाँ, कल रात। Becky कहती है, लेकिन तुमने मुझे ये सब पहले क्यों नहीं बताया? Becky की उदास आंखों ने इरिन की तरफ देखा। Becky की बात सुनकर इरिन कहती है, बैक तुमने पहले ही कहा था कि तुम आगे बढ़ गई हो और सबसे इम्पोर्टेंट बात, वह नहीं चाहती थी कि तुम्हें इस बारे में पता चले। उसने मुझसे वादा लिया था कि मैं तुम्हें इस बारे में नहीं बताऊंगी, लेकिन मैंने तुम्हें बता दिया क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती हूँ और अगर मैं नहीं भी बताती तो मुझे पता है तुम किसी भी तरह इसका पता लगा लेती।
ये सुनकर Becky हम्म करती है। उसके बाद कहती है, आप मुझे अच्छे से जानती हैं। इरिन कहती है हाँ। इरिन बताती है, फीन को हर चीज़ के लिए रिग्रेट होता है तुम्हें छोड़ने के बारे में, यहाँ तक कि उसने तुम्हारे लिए थोड़ा सा भी वेट नहीं किया। उसे लगता है कि वह तुम्हारी लाइफ के लिए अच्छा नहीं है, वह चुपचाप तुम्हारी लाइफ से जाना चाहती है। Becky कहती है, क्या ऐसा है? Becky कई महीनों के बाद पहली बार मुस्कुराई थी। उसने ऐसा कुछ देखा जिससे उसकी खुशी बढ़ जाएगी। इरिन ने Becky की तरफ देखा और कहा, बैक, अब ये मत कहना कि तुम कुछ प्लान कर रही हो, लेकिन मैं तुम्हारा सपोर्ट करूंगी क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद मैंने तुम्हें खुश देखा है। Becky हाँ करती है और स्माइल करती है। इतना कहकर वे एक दूसरे को हग करते हैं। शाम के समय Becky स्टोर पर आई और Freen के बाहर आने का वेट करने लगी। Freen नौ बजे स्टोर के बाहर आई। Freen ने Becky को देखा और उससे बचने की कोशिश की, लेकिन Becky ने मौका नहीं दिया। वह Freen के सामने खड़ी हो गई, उसका हाथ पकड़ा और कार की तरफ बढ़ने लगी, लेकिन Freen ने वही किया जो वह कर रही थी। Freen कहती है, ये क्या, मेरा हाथ छोड़ो। Becky कहती है, लेकिन मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ, चलो कहीं और चलते हैं। लेकिन Freen कहती है, मैं नहीं करना चाहती। Becky कहती है, प्लीज़। लेकिन Freen कहती है, नहीं, मैं घर जाना चाहती हूँ, मेरी माँ मेरा वेट कर रही होगी। Freen कहती है, क्या तुम किसी से मिली? Becky कहती है, क्यों? Freen कहती है, मेरे पास टाइम नहीं है। लेकिन Becky कहती है, क्या हम बात कर सकते हैं? लेकिन Freen कहती है, नहीं Becky, मुझ पर अपना टाइम वेस्ट मत करो। उसी टाइम एक टैक्सी आई। Freen ने अपना हाथ छुड़ाया और टैक्सी में बैठकर वहां से चली गई और Becky को अकेला छोड़ दिया। लेकिन इस समय Becky को पता है कि क्या करना है, इसलिए उसने Freen की माँ से कांटेक्ट किया और उसने कहा कि संडे की सुबह एक इम्पोर्टेंट मामले पर बात करने के लिए घर आना चाहती है। Freen की माँ ने परमिशन दे दी। Becky ने घर आकर दादी को सब कुछ बताया और उन्हें समझाया कि Freen की माँ से बात करे, उनकी बेटी का हाथ मांगे। Becky की बातें सुनकर दादी ने खुद से वादा किया कि वह कुछ भी करेगी जो उनकी पोती को खुशी देता हो। संडे की सुबह वे Freen के घर पहुंचे। Freen ने डोर ओपन किया और Becky और दादी को देखकर हैरान रह गई। Becky ने दादी का Freen से इंट्रोडक्शन करवाया। अंदर बुलाने के बाद Freen ने उन्हें सोफे पर बैठने के लिए कहा और अपनी माँ को लिविंग रूम में लेकर आई। इस समय वे सभी लिविंग रूम में बैठे हैं। Becky ने Freen की माँ की तरफ देखा और कहा, मैडम, मैंने ही आपको फ़ोन किया था, मेरी दादी आपसे कुछ बात करना चाहती है। इस बात पर Freen ने Becky को कंफ्यूजन से देखा। दादी कहती है, मिस चंकिमखा, मैं यहाँ आपकी बेटी का हाथ मांगने आई हूँ। Freen की माँ पूछती है, किस लिए? दादी कहती है, मेरी पोती के लिए। इतना कहकर दादी ने Becky की तरफ इशारा किया, लेकिन Freen ने सुनकर अपनी आंखें चौड़ी की।
फ्रीन की माँ कहती है, मुझे सच बताओ, मैं कुछ भी नहीं जानती मैडम। दादी कहती है, मैंने वादा किया है कि मैं Becky को अपना लाइफ पार्टनर खुद चुनने दूंगी। फ्रीन की माँ कहती है, प्लीज़ मुझे गलत मत समझो, आपके खिलाफ नहीं हूँ, मैं जानती हूँ कि मेरी बेटी भी एक लेडी है। फ्रीन की माँ ने अपनी बेटी के साथ पहले जो हुआ उसके लिए खुद को दोषी मानती है, जिससे उसका दिल टूट गया था। इस पर दादी मुस्कुराई और कहा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वे एक दूसरे को काफ़ी समय से जानते हैं और वे एक दूसरे को पसंद भी करते हैं। इतना सुनकर फ्रीन की माँ ने अपनी बेटी की तरफ देखा। उसने एक लड़की के बारे में सुना था कि उसकी बेटी उसका वेट कर रही है। फ्रीन की माँ कहती है, अगर वे एक दूसरे को प्यार करते हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन तभी फ्रीन कहती है, क्या मैं पहले Becky से बात कर सकती हूँ? दादी कहती है, हाँ ज़रूर। इसके बाद फ्रीन ने Becky को अपने रूम में आने के लिए कहा। जब वे रूम में पहुंचे तो फ्रीन ने Becky की तरफ देखा। फ्रीन कहती है, ये सब क्या है Becky? Becky कहती है, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। लेकिन फ्रीन कहती है, बट मैं तुम पर बोझ नहीं बनना चाहती। फ्रीन की बात सुनकर Becky कहती है, तुम मेरे लिए बोझ नहीं हो। फ्रीन कहती है, Becky मेरी बात सुनो, तुम्हारे पास एक अच्छी लाइफ है, इसे मेरे लिए ख़राब मत करो जो तुम्हारे प्यार जो तुम्हारे प्यार के लायक नहीं है। इतना सुनकर Becky कहती है, किसने कहा तुम मेरे लायक नहीं हो? इस बार Becky की आवाज़ थोड़ी तेज थी। फ्रीन कहती है, प्लीज़ ऐसा मत करो, तुम इससे ज़्यादा डिजर्व करती हो। इतना कहकर फ्रीन ने Becky की तरफ अपनी बैक कर ली और अपने आंसू छुपाने की कोशिश की। Becky कहती है, क्या अब तुम मुझसे प्यार नहीं करती बेबी? फ्रीन कहती है, यह केवल प्यार के बारे में नहीं है, लाइफ में केवल प्यार ही काफ़ी नहीं होता। बट Becky कहती है, हाँ ये मेरे लिए ऐसा ही है, मेरा तुम्हारे लिए प्यार। फ्रीन कहती है, Becky तुम अच्छी वाइफ के लायक हो। इतना कहकर फ्रीन Becky की तरफ मुड़ी। Becky कहती है, लेकिन मेरे लिए तुम हो, तुम हो, मेरे लिए तुम अच्छी वाइफ बनोगी। इस बात पर फ्रीन कहती है, लेकिन मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है। लेकिन Becky कहती है, मुझे कुछ चाहिए भी नहीं, मुझे बस तुम्हारी ज़रूरत है, क्या तुम मुझे वो दे सकती हो? मैं प्रॉमिस करती हूँ हर पल तुम्हें हैप्पी रखूँगी। फ्रीन कहती है, Becky मुझे पता है कि तुम किसी ऐसे पर्सन से मिलोगी जो तुम्हारे प्यार के लायक होगा। फ्रीन की बात सुनकर Becky कहती है, तुम ऐसा क्यों सोचती हो बेबी? इतना कहकर Becky ने उसे हक करने की कोशिश की, लेकिन फ्रीन पीछे हट गई। ये देखकर Becky की आंखों में आंसू आ गए। Becky कहती है, ठीक है, मैं तुम्हें फोर्स नहीं करूँगी, तुम्हें मेरे साथ रहना पसंद नहीं है, ठीक है, लेकिन ये मत सोचना कि तुम्हारे लिए मेरे प्यार की जगह कोई और ले लेगा, ये केवल तुम्हारे लिए है। और हाँ, ये उम्मीद मत करना कि मैं किसी और के साथ रहूँगी, क्योंकि मैं हैप्पी नहीं रहूँगी।
Becky ने अपने आंसू पोछे और आगे कहा, मैंने पहले भी तुम्हें ही चूज़ किया था और अब भी तुम्हें ही चूज़ करती हूँ और हमेशा तुम्हें ही चूज़ करूँगी। बस इतना कह दो कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती, ताकि मैं तुम्हारी लाइफ से हमेशा के लिए चली जाऊँ। इधर फ्रीन भी चुपचाप रो रही थी। Becky को लगा कि फ्रीन की चुप्पी ही उसका जवाब है। वह गेट की तरफ चली, वो गेट पर पहुंची। तभी फ्रीन ने उसे पीछे से हग किया और रोते हुए कहा, I am sorry my love, please मुझे माफ़ कर दो। Becky पीछे मुड़ी और फ्रीन को टाइटली हग किया। दोनों अपनी फीलिंग्स रोते हुए बता रहे थे। थोड़ी थोड़ी देर बाद Becky फ्रीन को बेड पर ले जाती है और उसके साइड में बैठ जाती है। Becky ने फ्रीन के बालों को कान के पीछे किया और उसके फेस को रब किया। Becky कहती है, बेबी मुझे हमेशा के लिए अपने पास रहने दो, I love you, मैं तुम्हें हमेशा हैप्पी रखूंगी। Becky की बात सुनकर फ्रीन कहती है, मुझे पता है तुम हमेशा मुझे हैप्पी रखोगी। Becky पूछती है, फिर तुम्हें इसमें क्या डाउट है? फ्रीन कहती है, मैंने हमेशा खुद से एक सवाल पूछा, क्या मैं तुम्हें हैप्पी रख पाऊंगी जैसा तुम रखती हो? इतना सुनकर Becky ने फ्रीन को हग किया और कहा, तुम मुझे खुश रखते हो, जब भी मैं तुम्हें देखती हूँ मेरा दिल खुशी से भर जाता है। मैं तुम्हें अपना बनाना चाहती हूँ, तुम्हारे साथ फैमिली प्लान करना चाहती हूँ। अगर तुम भी मुझसे प्यार करती हो तो प्लीज़ शादी के लिए हाँ कह दो। Becky की बात सुनकर फ्रीन कहती है, हाँ पूरे दिल से, मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ। इस बात पर Becky कहती है, तो चलो शादी कर लेते हैं। यह सुनकर फ्रीन ने स्माइल के साथ अपना सिर हिलाया। इस बार उसकी स्माइल बहुत ब्राइट थी। फ्रीन पूछती है, क्या आप श्योर हैं? Becky कहती है, हाँ मैं श्योर हूँ, चलो शादी कर लेते हैं। Becky इस बार खुशी के आंसुओं के साथ रोई और फ्रीन को टाइटली हग किया, क्योंकि इस बार वह फ्रीन को जाने नहीं देना चाहती थी। इसके बाद Becky फ्रीन की तरफ आगे बढ़ी और दूरी को ख़त्म कर दिया और उसे पूरे पैशन के साथ किस करती है। फ्रीन भी किसका रिप्लाई करती है। वे ऐसे किस कर रहे हैं जैसे वे काफ़ी टाइम से इसका वेट कर रहे थे। किस के बाद वे दोनों एक दूसरे को देखकर स्माइल करते हैं, लेकिन फ्रीन ने साइनस के साथ अपना सिर नीचे कर लिया, लेकिन Becky ने उसकी चिन को पकड़ के उसके फेस को ऊपर उठाया और उसकी आंखों में देखने के लिए कहा। Becky कहती है, I want all from you. इतना कहकर Becky ने फिर से फ्रीन को किस किया, लेकिन बीच में फ्रीन ने कहा, बैक हमें बाहर जाना है, दादी और माँ क्या सोच रही होंगी। ये सुनकर Becky कहती है, ओ इस बारे में तो मैं भूल ही गई, चलो बाहर चलें। इतना कहकर Becky ने फ्रीन का हाथ पकड़ा और बाहर आ गए। उनकी शादी दो महीने में होने वाली है। Becky फ्रीन की फाइनेंशियली हेल्प करती थी ताकि उसे पार्ट टाइम जॉब ना करनी पड़े। इसके अलावा यदि Becky के पास काम नहीं होता तो वह फ्रीन को अपनी यूनिवर्सिटी ले आती और क्लास खत्म होने के बाद उसे ड्रॉप करती। इतना ही नहीं, वे डेटिंग के लिए बाहर भी जाते थे। शादी से पहले Becky फ्रीन को इंग्लैंड ले आती है और अपने मॉम डैड की कब्र पर ले जाती है। वे दोनों वहां बैठते हैं।
Becky कहती है, मॉम, डैड, मैं शादी करने जा रही हूँ। मुझे लगता है आप उसे जानते हैं। हमें आपकी ब्लेसिंग की ज़रूरत है, लेकिन मैं इसे फिर से आपसे मिलवाने लाई हूँ। इसका नाम Freen है और आपकी होने वाली बहू। इतना कहकर Becky की आंखें नम हो गई। तभी Freen तुरंत Becky को संभालती है और उसे शांत करने की कोशिश करती है। Becky, थोड़ा शांत हो जाओ। Freen कहती है, माँ, पा, हमें ब्लेसिंग दीजिए। मैं आपकी बेटी को खुश रखूंगी। मैं उसे कभी नहीं जाने दूंगी, जैसा मैंने पहले कहा था। मैं प्रॉमिस करती हूँ, मैं उसे हमेशा हैप्पी रखूंगी और उसकी देखभाल करूंगी। इतना कहकर Freen ने Becky के फोरहेड पर किस किया। तो दोस्तों, ये था अमेजिंग वाइफ का चैप्टर सेवन। आई होप आपको ये पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए be happy and keep smiling.